हेलो गेमर, क्या हाल चाल है आपके? उम्मीद करता हूँ आप लोग बढ़िया होंगे। तो भाई अपना अभी देख लो ट्रैक्टर एकदम सिंपल सा चल रहा है यार। अभी इसके ऊपर भाई कोई करेक्टर नहीं है, कोई बैठा हुआ नहीं है, ये मैं ही कंट्रोल कर रहा हूँ भाई। पर यार अच्छा तो तभी लगेगा जब इसके ऊपर कोई करेक्टर हो। तो ट्रैक्टर के ऊपर अपने करेक्टर को कैसे बैठाना है उसकी सेटिंग मैं अभी आपको बता दूंगा, लेकिन गाइस उससे पहले यहाँ पे देखो ये चीज़ें ऐड हुई हैं। पहले अप करते हैं ऊपर, अभी डाउन, फिर अभी ऊपर करते हैं, भाई ऊपर हो जा। चलो गाइस अभी ये ऊपर हो चुका है, ये चीज़ ऐड हुई और भी बहुत सारी नई चीज़ें ऐड हुई हैं। फिलहाल अभी चलते हैं यार खेतों में, और भाई खेतों में हमने अभी कल जुताई करी थी, तो अभी यहाँ पे देखो गाइस बहुत सारी मतलब घास फिर से उगाई है, तो इसकी जुताई करनी बाकी है। और गाइस यहाँ पे अभी बहुत सारी चीज़ें आपको दिखाने वाला हूँ जो कि बहुत ही ज़्यादा ज़बरदस्त होने वाला है। और गाइस आप लोगों ने यार खेतों में जुताई होते हुए देखा तो होगा तुमने कल्टीवेटर से, और उसमें जो फीलिंग आती है गाइस वही फीलिंग हमने इस गेम के अंदर ऐड कर दिया है। जैसे कि भाई अगर हम सबसे पहले तो यार कल्टीवेटर ऐड करते हैं, फिर यार बताना क्या डायरेक्ट दिखाना है। तो अभी देखो हमने ऑफ कर दिया है, और गाइस इसे हम लोग डाउन करेंगे पहले तो, लेकिन देखो गाइस यहाँ पे जो है ना हमें एकदम से मस्त वही फीलिंग आने वाली है। ओ भाई देखो ये वजन बहुत ज़्यादा है गाइस, समझ रहे हो, कल्टीवेटर में वजन बहुत ज़्यादा है, इस वजह से अपने ट्रैक्टर का मुंह ऊपर की ओर उठ जाता है, समझ रहे हो। देखो गाइस ऐसा कुछ, ओए भाई देखो कितना ज़बरदस्त लग रहा है, एकदम बहुत ही प्यारा। और भाई देख रहे हो कल्टीवेटर एकदम ज़मीन से टच हो जाता है। चलो गाइस अभी फिलहाल यार हम खेतों में करने वाले जुताई, और जैसे गाइस हम रियल में अगर खेतों में जुताई होती है तो कितनी सारी मिट्टियाँ उड़ती रहती हैं गाइस। अभी देखो वो सेम होने वाला है इस गेम के अंदर। और गाइस पहले तो ये चीज़ें ऐड नहीं थी, अभी ऐड हो चुकी। देखो गाइस कैसे देख रहे हो गाइस डस्ट उड़ रही है भाई, कितनी मस्त लग रही है, एकदम रियल वाली फीलिंग आ रही है, नहीं आ रही है गाइस आप कमेंट करके बता सकते हो। अभी गाइस जुताई करने में इतना मस्त लग रहा है गाइस क्या ही बताएं। वैसे गाइस एक चीज और आपने पता नहीं नोटिस किया या नहीं किया, जब भी हवा अगर थोड़ी तेज चलती है यार तो ये जो हमारे खेत में घास है ये भाई मूव करती है, एकदम लहराती है भाई। ये चीज़ आपने पता नहीं नोटिस किया नहीं है, अभी नोटिस करना तो मज़ा आएगा। इस गेम को खेलने में बहुत ही ज़्यादा मज़ा आने वाला है। फिलहाल अभी इस गेम के ऊपर यार काम चल रहा है भाई, ये सारी चीज़ें इस बार update होने पे गेम तब मिलने वाली है। गाइस अगर इस बार update आएगा तो इस बार हमें एक अलग से घर मिलने वाला है, वहाँ हम रह भी सकते हैं। और गाइस अभी देखो यार पीछे एकदम मिट्टी उड़ के आ रही है, ये चीज़ आप नोटिस कर सकते हो। और गाइस एक चीज़ और, अगर गाइस यहाँ इस पेड़ के पास में नल लगा दिया जाए तो बहुत ही ज़्यादा गजब मज़ा आने वाला है। नल का जो गांव में होता है वो वाला, अगर लगा दिया जाए तो बहुत ही मज़ेदार हो जाए, क्योंकि हम अगर खेतों में आते हैं, काम इतना करेंगे तो प्यास तो लगेगी गाइस, तो हम पानी भी पी लेंगे, ऐसा मज़ा आ जाएगा। अगर आप लोग यार मस्त लगता है आपको ये गेम और इस गेम की वीडियो और जानकारी, तो आप लोग मस्त लाइक वाइक करके कमेंट करके हमें सब्सक्राइब कर सकते हो BABA GAMING को। फिर मिलते हैं नई वीडियो के साथ में, बाय बाय।